जो इनसान हमेशा शिकायतों से भरा रहता है, वो कभी खुश नहीं रह सकता, और जो इनसान हमेशा धन्यवाद के भाव से भरा रहता है, उस इनसान की जिन्दगी में आपको सुकून और शांती हमेशा दिखाई देगी. ऐसा क्यों है? दोस्तों, अगर हमारा मन खाली हो जाए, तो हम उसमें कुछ ऐसी चीज डाल सकते हैं, कुछ ऐसी विचार डाल सकते हैं, जिससे हम अपने मन की बखबख को शांत कर सकते हैं. जो विचारों का सैलाब हमारे मन में चलता रहता है, दोड़ता रहता है, उन्हें हम बहुत अच्छी तरह से रोक सकते हैं. और दोस्तों, अगर एक बार मन की बखबख रुक जाए, तो फिर हम मन से जो चाहे वो करवा सकते हैं. इसलिए अगर आप मन की बखबख को शांत करवाना चाहते हैं, तो इस कहानी को आखरी तक जरूर सुनियेगा. एक नगर की बात है, उस नगर में एक नौजवान योग रहता था, उसका नाम विशाल था, उसे एक समस्य थी और उसकी समस्य अया थी, कि उसका मन हर समय भटकते रहता था. उसके मन में हर समय कोई न कोई नाकारात्मक विचार चलते रहते थे उसकी मन की बगबग कई शांत नहीं होती थी वह जब भी कुछ सोच कर करता तो कुछ अलगी कर देता कभी वह अपने अतीत के बारे में सोच कर पच्चता था कि काश मैंने उस काम को उस समय को कुछ ऐसा कर दिया होता उस काम को वैसा कर दिया होता या फिर वो अपने भविश्य के बारे में सोचता रहता और डरता रहता कि कहीं भविश्य में ऐसा हो गया तो क्या होगा कहीं में असफल हो गया तो क्या होगा अगर मुझसे कोई गलती हो गई तो लोग मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर देंगे और ऐसे ही कई नकारात्मक और असफलता से भरे विचार उसके मन में आते रहते थे विशाल हमेशा ही अपने विचारों में खोया रहता था वो अपने विचारों से मुक्ति पाना चाहता था विशाल चाहता था कि उसके मन में कोई भी फालत विचार कभी न आए लेकिन हर समय विचारों का सैलाब उसके मन में उड़ता ही रहता इसलिए जीवन में वो बहुत परेशान हो गया था फिर एक दिन उसे किसी ने बताया कि पास ही के जंगल में एक बहुद विक्चू रहते हैं उसके पास जाओ वो तुम्हारी मानसिक समस्या का समाधान अवश्य कर देंगे यह सुनकर विशाल तुरंत ही बहुद विक्चू के पास चला जाता है और अपनी सारी समस्या उन्हें बताता है बहुद विक्चू भी विशाल की बातों को बड़े ही ध्यान से सुन लेते हैं और उससे कहते हैं कि तुम मुझसे क्या जानना चाहते हो यह सुनकर विशाल कहता है हे गुरुदेव मैं अपने मन को शान्त वखाली करना चाहता हूँ मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ कि मन को खाली वखाली वखाली कैसे करते हैं मेरा मन हर वक्त विचारों से भरा रहता है मेरा मन, मेरा ध्यान एक जगह लगे नहीं पाता जिसके कारण मेरे हर काम में समस्या जाती है मैं एक चीज करता हूँ तो नाकारात्मक विचारों के कारण दूसरे चीजवर पहुंच जाता हूँ मेरा मन एक जगे ठैरता ही नहीं है और यूहीं हर दिन मेरे मन में हजारों विचार चलते रहते हैं और ये कब होता है क्यों होता है मुझे कुछ पता ही नहीं चलता बहुत देर बाद मुझे एहसास होता है कि मैं क्या करने बैठा था और मैं क्या कर रहा हूँ गुरु देव, मैं अपने मन को वीचारों से खाली करतेना चाहता हूँ. मैं चाहता हूँ कि मेरे मन में एक भी वीचार ना आए. जब मैं चाहूं, तभी मेरे मन में वीचार आए. फिर बौध भीक्षू ने कहा किसी समस्या का समाधान तभी निकल जाता है जब हम उस समस्या की जड़ तक पहुंच जाते हैं। समस्या को ठीक से समस्ते हैं और जानते हैं आगे बहुत बिख्चु कहते हैं कि जिस मन को तुम खाली करना चाहते हो क्या तुमने उस मन को कभी भी थोड़ा बहुत भी समझा है जाना है यह सुनकर विशाल ने कहा महराज मैंने अपन मन को जानने की बहुत कोशिश की है लेकिन मैं जितना इसके बारे में जानना चाहता हूँ मेरा मन उतना ही रहस्ते मही हो जाता है फिर बहुत बिक्षू ने उस युवक को एक घड़ा देते हुए कहा कि जाओ इस घड़े में छोटे छोटे पत्तर भर कर ले आओ फिर वह युवक वहां से गया और छोटे छोटे पत्तर भर कर ले कर आया और उस घड़े को बहुत बिक्षू के पास रख दिया फिर बहुत बिख्चू ने उस युवक से कहा कि इस घड़े को तुम अपना मन समझो और इस घड़े में भरे पत्थर को अपने विचार समझो अब इस घड़े में और पत्थर डालो उस युवक ने घड़े में और पत्थर डालना शुरू किया क्योंकि घड़ा पहले से बर अगर दूसरे पत्थर डालने के बाद बाकी सारे पत्थर नीचे गिरने लगे फिर बहुत भीक्षू ने उस युवक से कहा रुको जरा ध्यान से देखो अब घड़े में पत्थर नहीं आ रहे हैं बलकि पत्थर नीचे गिर रहे हैं क्योंकि ये एक घड़ा है जो इसमें आ सकता था वह आ गया है अब इसमें और पत्थर नहीं आएंगे अगर दूसरे पत्थर डालने हैं तो पहले वाले पत्थर को निकालना होगा यह सुनकर उस युवक ने कहा गुरुदेव मैं आपकी बात समझ गया हूं कि आप मुझे क्या बताना चाहते हैं हमें अपने मन को विचारों से ही खाली कर देना चाहिए विशाल किया बात सुनकर बहुत बिक्चु मुस्कुराने लगे और कहा पहले मेरी बात पूरी सुनलो उसके बाद मन को खाली कर लेना फिर बहुत बिक्चु ने उस युवक को कहा कि हमारा मन एक घड़े के बिल्खुल उल्टा है क् क्योंकि घड़े को तुम पत्थरों से भर सकते हो, लेकिन मन को विचारों से नहीं भर पाओगे, क्योंकि मन तो हमेशा खाली रहता है। एके करके पत्थर बाहर निकालो। विचाल ने वैसा ही किया, वह घड़े में से एके करके पूरे पत्थर को बाहर निकालता रहा, और ऐसा करते करते आंतता घड़ा खाली हो गया।ieder बहुत भिच्छु ने इस यूवक से कहा, देखा तुमने, जब एके करके तुमने पत्थ डाल सकते हो या फिर उन्ही पत्थरों को दुबारा डाल सकते हो आदा भर सकते हो या फिर पूरा भी भर सकते हो फिर वह योग कहता है गुरुदेव मैं भी तु यही कह रहा हूं कि मुझे अपने मन को खाली करना है यह तो एक पत्थर है इसे असानी से निकाला जा सकता है औ लेकिन गुरु देव मैं अपने मन को कैसे खाली करूं। फिर बहुत बिख्चु ने कहा इस घड़े में एक पत्थर डालो और दो पत्थर निकालो। यह सुनकर उसी वक्त उस व्यक्ति ने कहा गुरु देव यह कैसे हो सकता है जब घड़े में एक पत्थर होगा तो एक ही निकलेगा न, दो कैसे निकलेंगे? फिर बहुत बिक्षु ने उनसे कहा अगर ऐसा नहीं हो सकता तो ऐसा करो कि इस घड़े में दो पत्थर डालो और चार निकालो. विशाल ने कहा महराज ऐसा कैसे हो सकता है? यह कोई चमतकारिक कला तो है नहीं कि एक डालो तो दो यह सुनकर बहुत बिक्षु ने कहा, यह घड़ा तो चमतकारिक नहीं है मेरे दोस्त, लेकिन तुम्हारा मन तो चमतकारिक है. उसमें से अगर तुम एक विचार बाहर निकालते हो, तो उसके साथ दो विचार आते हैं. और जब तुम उन दो विचारों को पकड़ते हो, त उसके साथ चार विचार निकलते हैं, और फिर ऐसा करते करते विचारों की एक लंबी स्रिंकला बन जाती है, और फिर तुम कहीं नहीं रुखते, एक के बाद एक विचारों को पकड़ते जाते हो, यह मिट्टी का घड़ा तो पत्थरों से भर जाएगा, लेकिन तुम्हार पिरे मन कभी नहीं भरता, वो हमेशा खाली रहता है। लेकिन वो खाली नहीं करता। यह इस मन की माया है। सब कुछ है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं। फिर उसी वक्त, उस्व्यक्ती ने कहा। गुरुदेव, मैं आपकी बात समझ रहा हूं। लेकिन क्या मैं हमेशा अपने वीचारों के जाल में ही फसा रहूँगा? क्या मन के इस माया जाल से निकलने का कोई रास्ता नहीं है? फिर बहुत बिक्चु ने कहा इस मिट्टी के घड़े में आधे पत्थर भर दो, फिर उस युवक ने ऐसा हैं किया. फिर बहुत बिक्चु ने कहा अब इन पत्थरों में से एक पत्थर चुनो और उस पत्थर के एक छोटी सी मुर्ती बना कर मुझे दे दो. मैं जानता हूँ कि तुम एक अच्छे कलाकार हो. विशाल ने एक पत्थर निकाला और उस पत्थर को उपा ध्यक्चों के सामने ही तराशने लगा. पत्थर को तराशते वक्त उसे लगा कि यह पत्थर अच्छा नहीं है. फिर उसने दूसरा पत्थर घड़े से निकाला. लेकिन उसे वह पत्थर पसंद नहीं आया. फिर उ युवक ने सारे ही पत्थरों को बाहर निकाल लिया। उस युवक को ऐसा करते हुए बाध बिक्चु बड़े ही ध्यान से देख रहे थे। फिर बाध बिक्चु ने उससे कहा कि जो तुमने सबसे पहले वाला पत्थर निकाला था उस पत्थर को यह समझ कर तरासो कि इसके तुम्हारे पास कोई और पत्थर नहीं है और एक ही पत्थर तुम्हारे पास है फिर उस व्यक्ति ने जैसा गुरुदेव ने कहा था उसी एक पत्थर को लेकर तराशना शुरू किया और उसने उस पत्थर से एक बहुत ही सुन्दर मुर्दी बनाई और बहुत बिक्चु को और बहुत बिक्षू से कहा गुरुदेव इस पत्थर से इतनी सुन्दर मूर्ती बन सकती है ये तुम्हें सोच भी नहीं सकता था। अथर चुनते भी नहीं और मुर्ती बनती भी नहीं। हमारा मन भी एक विचार के पीछे हजारों विकल्प खोल के रखता है। और एक मुख्य विचार को छोड़कर उन हजारों फालतु के विचारों में उलजकर हम रह चाते हैं। फिर उस युवक ने कहा गुरुदेव मैं आपकी बातों को अच्छे से समझ गया हूँ। लेकिन अब मुझे क्या करना चाहिए। कृप्या आप मेरा मार्क दर्सन करें। बहुत भुक्चु ने उस युवक से कहा कि मन को खाली करना, साफ करना एक दो दिन का काम नहीं है। यह बहुत लंबी प्रक्रिया है। तो क् तुम इसके लिए तयार हो। वो युवक कहता है जी गुरुदेव मैं तयार हूँ। चाहे कितने भी लंबी प्रक्रिया क्यों न हो। फिर बहुत बिच्छु ने उस युवक से कहा कि अगर मन को खाली करना है तो नकरात्मक विचारों से दूर रहने के छे तरीके हैं। आ पता हुआ लक्षहीन महसूस करवाएं। अक्सर हमारे आसपास ऐसे लोग रहते ही हैं जो हमसे हमारे पद से हमारे धन में ऊपर होते हैं। और इसी पद और धन के घमन में वो अपने से नीचे लोगों को कुछ भी नहीं समझते। इसलिए ऐसे लोगों के पास रहना ही नह चाहिए और ऐसे लोग अपने से छोटे लोगों को हमेशा यही महसूस कराते हैं कि आप कितने छोटे हैं और इसलिए वह छोटे लोग अपने जियों में कुछ बड़ा हासिल करी नहीं पाते। दूर रह सकते हो उतना दूर रहो क्यांकि यह लोग ऐसे होते हैं कि तुम्हारे नजरों से तुम्हारी गरिमा को दूर करके तुम्हें लक्षेहीन बनाते हैं और फिर तुम्हें खुद की काबलियत पर शक होना सुरू हो जाता है। तुम्हारे अंदर खुद के प्रती नकरात्मक भावनाय जागने लगती हैं और ये नकरात्मक विचार तुम्हें मांसिक तना और चिंता की ओर ले जाते हैं। फिर बहुत बिच्चु दूसरा तरीका बताते हुए कहते हैं कि तुम बहुत ही कम और चुनिंदा लोगों को ही अपना मित्र बनाओ। ऐसे लोगों को अपना मित बनाओ जिससे तुम कुछ सीख सकते हो, जिनकी तुम इज़त कर सकते हो, जो तुम्हारी भावनाओं को समझ सके, जिनकी सोच तुमसे मेल खाती हो, जो जीवन में तुम्हें आगे बढ़ने में सहायता करें. हमारे जीवन और चरित्र में हमारे माबाप के बाद हमारे मित्रों का हैं सबसे ज़्यादा योगदान होता है, इसलिए मित्रों का सही होना भी बहुत अवशक है. ऐसा कहा भी जाता है, तुम उन पांच लोगों का प्रतिबिम्भ हो, जिनके साथ तुम सबसे ज़्यादा वक्त बिताते हो, वे इमानदार हैं, तो तुम भी धीरे धीरे इमानदार होना शुरू कर दोगे. और अगर वो पांच लोग अमीर हैं तो तुम भी धीरे धीरे आमीर होना शुरू कर दोगे कहने कार तातपरे यही है कि तुम वैसा ही बन जाते हो जिस तरह की लोगों के साथ तुम अपना समय व्यतीत करते हो किसी महान दार्शनिक ने कहा था कि तुम मुझे किसी इंसान के मित्रों से मिलवा दो मैं उसके मित्रों को देखकर उस इंसान का भविश्य बता दूँगा हमारी सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम लोगों को ना नहीं बोल पाते जिन लोगों के साथ हम रहना पसंद भी नहीं करते ना चाहते हुए भी हमें उन नकरात्मक लोगों के साथ वक्त बिताना पड़ता है इसलिए सबसे पहले हमें अपनी जिन्दगी में उन लोगों को ना कहना आना पड़ेगा जिनके साथ रहकर हमें लगता है कि ये हमारे जिन्दगी खराब कर रहे हैं अगर ये हमारे जिन्दगी में ना हो तो शायद हम ज्यादा खुश रहेंगे बौद बिक्षू आगे कहते हैं तीसरा तरीका है कि तुम कभी भी अपना अतीत नहीं बदल सकते लेकिन तुम अपना भविश्य अवश्य बदल सकते हो इसलिए तुम्हें पूरी तरह से वर्तमान में रहते हुए उन चीजों पर उन कामों पर ध्यान देना है जो तुम्हारे नियंत्रन में है जीने तुम आज कर सकते हो अभी कर सकते हो बौद बिक्षू कहते हैं मेरी एक बात हमेशा याद रखना केवल वर्तमान में रहकर भविश्य को समारा जा सकता है आतीत में रहकर नहीं इसलिए वर्तमान में जीने की आदत डालो चौथा तरीका है कि तुम स्वास्त और पौस्टी खाना खाओ हमारा सरीर उर्जा से चलता है और जैसा हम खाना खाएंगे वैसी ही उर्जा हमारे शरीर को मिलेगी अगर हमारा शरीर स्वास्त नहीं रहेगा तो हमारा मन स्वास्त कैसे रहेगा जब शरीर कमजोर वो बिमार रहता है तो मन में कई नगरात्मक विचार आते हैं और स्वास्त शरीर में स्वास्त दिमाग का वास होता है इसलिए शरीर को स्वास्त वो मजबूत रखना हमारी जिम्मेदारी है बहुत बिक्षु कहते हैं कि पाँचवा तरीका यह है कि रोज ध्यान करो ध्यान करने का सबसे उप्युक्त समय सुबह या फिर रात को सोने से पहले होता है लेकिन अगर तुम्हें ध्यान में गहरा जाना है तो सबसे उप्युक्त समय रात का ही होता है रात में सोने से पहले ध्यान करने से निंद में भी सुधार होता है और बहुत गहरी निंद आती है ध्यान करने के लिए तुम अपनी सांसों पर ध्यान केंद्रित कर सकते हो या फिर तुम अपने मन में उठने वाले विचारों पर भी अपना ध्यान केंदरित कर सकते हो मन में उठने वाले विचारों पर ध्यान केंदरित करने से ध्यान करने वाले का ज्यादा फायदा होता है क्योंकि इसमें आसानी से गहरे ध्यान में उत्रा जा सकता है अगर तुम ध्यान नहें कर सकते हो, तो रोज खुद के साथ अकेले में वक्त बिताओ खुद के वेवहार को समझो, देखने की कोशिश करो कि मन में किस तरह के विचार उठ रहे हैं और क्यों उठ रहे हैं बौध बिक्चू आगे बताते हुए कहते हैं, छठा तरीका है कि तुम नए नए जगा घुमने जा सकते हो, क्योंकि एक पुरानी कहावत है कि एक लंबी यात्रा आपको सौ किताबों के बराबर ग्यान देती है गौतम बुध अपने जीवन काल में नौ महीने लगतार घुम रहे थे, उनके ब्रह्मन करने का यही कारण था कि नए नए जगा जाने से ज्ञान की प्राप्ती के साथ साथ मन को एक नया पन भी प्राप्त होता था नए जगा घुमने जाने पर हमारा मन उत्साहित रहता है फिर बहुत भिक्षू कहते हैं कि मन के जाल में कभी मत फशो मन को खाली करने की कोशिस मत करो जीवन में ध्यान करना सीखो अपने ध्यान को केंदरित करो अपने ध्यान में एक कागरता लाओ और जीवन में जो कर रहे हो उसे पूरी मेहनत के साथ अंतिम समझ कर करो उस काम को ऐसे करो कि उसके बाद तुमें और कुछ नहीं करना है जब फिर दूसरे विचार पर कारे करो तो बस उसी पर कारे करो किसी तीसरे विचार पर नहीं मन के माया जाल से निकलना इतना असान नहीं है लेकिन ध्यान करने से सब कुछ पाया जा सकता है तो दोस्तों आज के इस कहानी से आपने जरूर कुछ न कुछ मुल्यवान सीखा होगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद